हेलो दोस्तों, 19 के दशक में बॉलीवुड में एक से बढ़कर एक कई बेहतरीन एक्ट्रेसेस रही, जिन्होंने अपने अपने से दर्शकों के दिलों पर काफी राज किया। इनमें से कुछ अभिनेत्रियां शादी करके सेटल भी हो गईं और उनके बच्चे भी अब काफी बड़े हो चुके हैं। इस, इसलिए आज के इस वीडियो में आपको 19 के दशक के अभिनेत्री के खूबसूरत बेटी को दिखाने और उसे मिलाने वाले हैं। Number one, Sridevi. Sridevi 18 और नाइटन के दशक के काफी जानी मानी अभिनेत्रियों में से एक थीं, जिन पर दो पर सौ से अधिक फिल्मों में काम की हुई थी। बॉलीवुड फिल्म तमिल, मलयालम और कन्नड़ के भी फिल्म इंडस्ट्री में फेमस हुई थी। भले ही श्रीदेवी दुनिया को हमेशा हमेशा के लिए छोड़ चुकी है, लेकिन आज भी लोग इनकी फिल्मों को देखना काफी पसंद करते हैं। वहीं बात की उनकी बेटी के बारे में तो इंस्टीट्यूट बेटी है, जिनमें से एक का नाम janhvi kapoor और दूसरे बेटी का नाम khushi kapoor है। janhvi kapoor इस समय बॉलीवुड की काफी जानी मानी अभिनेत्री में से एक है। janhvi kapoor अभी बॉलीवुड में छाई हुई है। इस वक्त janhvi kapoor की मूवी मिस माही आने वाली है। वहीं दूसरी ओर छोटी बेटी khushi kapoor भले ही अब तक फिल्मों में नजर नहीं आई वह, लेकिन उनकी पॉपुलैरिटी के लिए सेलिब्रिटी से कम नहीं है और सोशल मीडिया पर उनके चाहने वाले लाखों में है। नंबर टू, aeshwairya rai Bachchan. aeshwairya rai Bachchan Amitabh Bachchan के बेटे अभिषेक बच्चन की पत्नी है। इन्होंने अपने कैरियर में ढेर सारी फिल्मों में काम किया है, जिनमें से कुछ फिल्मों का नाम है हम दिल दे चुके सनम मेला, हमारा दिल आपके पास है, कुछ ना कहो, धूम दो और भी कई सारे। मुझे अगर बात करें aeshwairyabachchan की बेटी के बारे में तो रियल लाइफ में एक बेटी है जिनका नाम aaradhyabachchan है। आराध्या देखने में बेहद खूबसूरत है और इसमें इन्होंने तेरह वर्ष है और जल्द ही बॉलीवुड में दिख सकती है। नंबर थ्री, raveena tandon. दोस्तों, raveena tandon नब्बे के दशक के काफी चर्चित अभिनेत्रियों में से एक रही। raveena tandon ने साल 2004 में फिल्म डायरेक्टर अनिल थड़ानी से शादी की थी और इनके दो बच्चे हे, जिसका नाम rasha thadani और रणबीर थड़ानी। rasha thadani को म्यूजिक में इंटरेस्ट है, साथ साथ इंस्ट्रूमेंटल भी बजाती है। साथ में हाल ही में ग्रेजुएशन पूरा किया है। नंबर चार पर है अमृता सिंह। आईना और राजू बन गया जेंटलमैन जैसी खूबसूरत मूवी में काम करके सबको दीवाना करने वाली अभिनेत्री अमृता सिंह आज दो बच्चों की मां बन चुकी है। इस खूबसूरत अभिनेत्री की खूबसूरत बेटी के बारे में तो हम बता दें कि इनकी खूबसूरत बेटी का नाम sara ali khan है। sara ali khan अब बॉलीवुड इंडस्ट्री देखने में इनसे भी ज्यादा अट्रैक्टिव और स्टाइलिश है। तो दोस्तों, आपको इनमें से किसकी बेटी की एक्टिंग पसंद आई? आपको इनमें से कौन अच्छा लगा? कमेंट करके जरूर बताइए।